उत्तर प्रदेश के हर्दोई के पन्वापुर में एक निर्दई पती ने अपनी पत्नी की धारदार हतियार से हत्या कर दी है इस घटना से गाउ में संसनी फैल गई है पुलिस ने शव को कबजे में लेकर पॉस्ट मॉटम के लिए भेज दिया है और आरोपी पती को गिरफतार कर लिया है आपको बता दें कि हर दोई के सुरसा थाने इलाके में पती कमलेश ने अपनी पत्नी की बड़ी बेरहमी से हत्या कर दी है अपर पुलिस अधिक्षक पूरवी अनिल कुमार सिंग ने बताया कि पहले आरोपी ने अपने पता की उंगली को दांतों से चबाया उसके बाद जब पता भाग निकला तो उसने अपनी पत्नी को कमरे में बंद करके उसकी गला रेत कर हत्या कर दी घटना की सूचना मिलते ही अपर पुलिस अधिक्षक पूरवी अनिल कुमार सिंग मौके पर पहुँचे वही पुलिस ने शव को कबजे में लेकर पॉस्ट मॉटम के लिए भेज दिया है वही घटना को अंजाम देने वारे पती को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है और आरोपी पती के खिलाफ कारिवाई की जा रही है अज सुचना को आज सुबा एक सुचना मिली एक महिला है चालिज परसी कांती वाईका कमलेस इसकी डेड़ बॉड़ी पढ़ी है इस सुचना पर पुली दोरा तक्काल मौके पहुंच करके उस्ताज की पता चला कि उसका पती कमलेस लोगभग 45 साल का है उसके दौरा उस अपनी पत्टनी का मणर किया गया है यहां यहां भी बताना जरूरी है कि नौजय की लगभग अपनी उसमें फादर का एक अमुली का ट लिया है से फादर इत्याद सब वहाँ से भाग दै उसके बाद उस महिला आ पत्मी को उसमे कमरें बंग कर लिया और इतना से तंगारी और तंगारी से काट करके उसका मणर किया है। पुलिस इसमें बॉडी को पीम के लिए भेच दिया है। मुकदमा पंजीत जिया जागा है। अभी को ग्रता कर दिया है। इसे ही लिटेश को पाने के लिए बेल इकन को क्लिक करें हमारी चैनल को लाइफ, शेर और सब्सक्राइब करें। घंडे वादी! पुति गार्डन अजे बीडी बैंकेट्स एंटरप्राइब